ऑनलाइन क्लासेज की श्रृंखला में स्नातक तृतीय वर्ष के जो विद्यार्थी हैं, उनके लिए पिछले वीडियो में हमने लॉस्की के संप्रभुता संबंधी विचारों के संबंध में डिस्कस किया था। उसी क्रम में आज के हमारे इस वीडियो में लॉस्की के जो संप्रभुता संबंधी विचार हैं, उनकी विभिन्न विद्वानों द्वारा जो आलोचना की गई है, उसके बारे में आज के हमारे इस वीडियो में हम डिस्कस करने का प्रयास करेंगे। देखिए, लास्की हैं, वो एक बहुलवादी विचारक हैं और उन्होंने संप्रभुता का जो एकलवादी जो सिद्धांत है, उसका उन्होंने विभिन्न आधारों पर उसका खंडन किया है, उसकी आलोचना की है और वे बहुलवाद का एक प्रकार से समर्थन करते हैं। लेकिन लॉस्की के जो बहुलवादी विचार हैं, उनमें आलोचकों का ये मानना है कि विचारों में अंतर्निहित विरोध है। लॉस्की एक ओर तो राज्य की सर्वोच्चता और संप्रभुता का विरोध करते हैं और दूसरी ओर राज्य को ऐसे कार्य सौंपना चाहते हैं जो केवल संप्रभु संपन्न राज्य द्वारा ही किए जा सकते हैं। यदि उदाहरण के लिए हम देखें तो राज्य को विभिन्न समुदायों के विवादों का निर्णय करना है, इन समुदायों में तालमेल बैठाना है, इन कार्यों को केवल सर्वोच्च और जो संप्रभु संपन्न राज्य हैं वही कर सकता है। कोकर का कहना है कि राज्य की विशेष सेवाओं के बिना अन्य समुदाय न तो पनप सकते हैं और न ही अपना उद्देश्य पूरा कर सकते हैं। इस प्रकार लॉस्की के जो संप्रभुता संबंधी विचार हैं उसमें हमें अंतर्विरोध है वो दिखलाई पड़ता है। दूसरी जो आलोचना का जो आधार है वो ये है कि समुदायों का स्वतंत्र व्यक्तित्व नहीं है। लास्की विभिन्न समुदायों के विशिष्ट सामाजिक, धार्मिक, आर्थिक, राजनीतिक और नैतिक कार्य बतलाते हैं, क्योंकि प्रत्येक समुदाय का एक विशिष्ट कार्य होता है और वह उनका पृथक पृथक व्यक्तित्व, अस्तित्व भी मानता है। लेकिन वास्तविकता यदि हम देखते हैं तो इसके विपरीत होती है। इन समुदायों के कार्य परस्पर घनिष्ठ रूप से संबंधित होते हैं और वे अपने अस्तित्व के लिए एक दूसरे के सहयोग के ऊपर निर्भर करते हैं। लास्की ने राजनीतिक व गैर राजनीतिक समुदायों के अस्तित्व को जिस रूप में अलग अलग व स्वतंत्र माना है, वैसा व्यवहार में संभव नहीं है। लॉस्की की जो कानून संबंधी धारणा है वो भी दोषपूर्ण है। लास्की राज्य को न तो कानूनों का स्रोत मानते हैं और न ही राज्य के आदेशों को ही कानून मानते हैं। उनके अनुसार सामाजिक आवश्यकताएं ही कानून का स्रोत होती हैं, लेकिन वास्तविकता है वो इससे अलग होती है। व्यवहार में सामाजिक आवश्यकताएं राज्य की स्वीकृति के अभाव में कानून का रूप तो धारण कर ही नहीं पाती हैं, अपितु यह भी राज्य पर निर्भर करता है कि वह समाज की किन मांगों और आवश्यकताओं को कानून का रूप प्रदान करें और किन को कानूनों का दर्जा प्रदान नहीं करें। राज्य जो भी कानून बनाता है वह व्यवहार में राज्य का आदेश या आज्ञा ही होता है और उसका उल्लंघन करना एक प्रकार से दंडनीय होता है। यह कथन, यह कहना अनुचित नहीं होगा कि सामान्य स्थिति में राज्य के आदेश ही कानून होते हैं।
संप्रभुता का जो एकलवादी सिद्धांत है, उसकी जो उन्होंने आलोचना की वो एक प्रकार से भ्रांतिपूर्ण है। बोंदा और ऑस्टिन ने मात्र एक कानूनी धारणा के रूप में राज्य की सर्वोच्चता, निरंकुशता और संप्रभुता का समर्थन किया है। व्यवहार में उन्होंने राज्य की सत्ता को दायित्वहीन नहीं माना है, अतः उन्होंने राज्य की सत्ता पर व्यवहारिक सीमाओं को भी असंभव नहीं माना है। वस्तुतः होब्स, बोंदा, ऑस्टिन आदि ने राज्य की सत्ता एवं कानून के विरोध को गैर कानूनी अवैध तो माना है, किंतु इसे अनैतिक एवं असंभव नहीं माना है। अतः लोस्की और अन्य जो बहुलवादी विद्वान हैं वो ऑस्टिन आदि के जो एकल संप्रभुता का जो सिद्धांत है उसकी जो आलोचना करते हैं वो व्यवहारिक दृष्टि से उचित प्रतीत नहीं होती है। वस्तुतः जो एकलवादी विद्वान हैं उनका यह मत उचित ही है कि विधिक सिद्धांत की दृष्टि से कानून निर्माण की सर्वोच्च सत्ता राज्य के पास है और इस सत्ता को किसी अन्य समुदाय को नहीं सौंपा जा सकता। राज्य में पूर्णत्व का भाव है। लास्की ने राज्य को मात्र एक राजनीतिक समुदाय के रूप में मान्यता दी है और उसे अन्य गैर राजनीतिक समुदायों के समकक्ष माना है, किंतु व्यवहार में राज्य ही समस्त समाज के संपूर्ण हितों की देखरेख, रक्षा उनमें वृद्धि करता है, जबकि अन्य समुदाय समाज के आंशिक हितों की देखरेख करते हैं। व्यक्ति जैसा राज्य में पूर्णत्व का अनुभव करता है वैसा अन्य समुदायों में नहीं करता। यही कारण है कि बहुलवाद की जो समर्थक विद्वान हैं मिस फॉलेट, उनका ये निष्कर्ष मेरी आत्मा का निवास राज्य में है। स्वयं लोस्की ने भी बाद में अपने विचारों को संशोधित करते हुए राज्य के महत्व और विशिष्ट सत्ता को स्वीकार किया है। अंतर्राष्ट्रीय यथार्थवाद की दृष्टि से भी आलोचना की गई है लास्की के बहुलवाद की। मानवता तथा अंतर्राष्ट्रीय नैतिकता की दृष्टि से लॉस्की का यह विचार उचित प्रतीत होता है कि कम से कम राज्य की बाह्य प्रभुसत्ता की धारणा का परित्याग अवश्य किया जाना चाहिए, लेकिन यथार्थवादी जो विद्वान है वो ऐसे विचारों को मात्र आदर्शवादी और अव्यवहारिक विचार मानते हैं। उनका मानना है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में प्रत्येक राज्य स्वयं में एक शक्ति इकाई होता है और इस यथार्थ को मात्र नैतिक आधार पर नकारना सत्य एवं वास्तविकता से मुँह मोड़ना है। तर्क की दृष्टि से भी लॉस्की का जो उपरोक्त मत है वो उचित नहीं है। लॉस्की कहते हैं कि पूरी दुनिया के राज्यों का एक विश्व संघ बनना चाहिए जो अपने सदस्य राज्यों के विवादों का निर्णय करे और इन निर्णयों को लागू करे। लेकिन इसका अर्थ क्या होगा कि लास्की दुनिया में अनेक सर्वोच्च और प्रभुत्व संपन्न राज्यों के स्थान पर एक सर्वोच्च एवं प्रभुत्व संपन्न राज्य की स्थापना चाहते हैं और इससे यही सिद्ध होता है कि स्वयं लास्की व्यवहार में सर्वोच्च व प्रभुत्व संपन्न राज्य की जो अवधारणा है उसको स्वीकार करते हैं।
नेक्स्ट जो लॉस्की के बहुलवाद की आलोचना का जो आधार है वो ये है कि लॉस्की अराजकता को प्रोत्साहन देते हैं। यदि लॉस्की और अन्य जो बहुलवादी विचारक हैं उनका उद्देश्य एकत्ववादी सिद्धांत का विरोध करके राज्य में स्थित विभिन्न समुदायों व संघों को स्वशासन के पर्याप्त अधिकार दिलाना है तो इसका अर्थ राज्य की प्रशासनिक सत्ता के विकेंद्रीकरण से लिया जा सकता है और इसकी प्रशंसा भी की जा सकती है। लेकिन लॉस्की आदि मात्र इतने से संतुष्ट प्रतीत नहीं होते हैं, अपितु वे राज्य की सर्वोच्चता और प्रभुत्व को ही त्यागने की बात करते हैं, जो एक प्रकार से अनुचित है। डॉक्टर आशीर्वादम ने लिखा है कि बहुलवाद एक महत्वपूर्ण सिद्धांत है, परंतु जब वह प्रभुत्व के सिद्धांत को ही उखाड़ फेंकने का प्रयत्न करता है तब यह व्यर्थ नहीं लेकिन खतरनाक अवश्य हो जाता है। वस्तुतः एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न राज्य के अभाव में हम किसी भी व्यवस्थित सभ्य समाज की कल्पना है वो नहीं कर सकते। इस प्रकार लॉस्की द्वारा जो बहुलवाद का जो सिद्धांत दिया गया है वह अप्रत्यक्ष रूप से अराजकतावाद की ओर हमें प्रोत्साहित करता है। निष्कर्ष के रूप में हम ये कह सकते हैं कि लॉस्की ने राज्य की निरंकुश व सर्वोच्च शक्ति का तो विरोध किया ही है, लेकिन वह राज्य की आवश्यकता व महत्व से भलीभांति परिचित हैं। अतः उनका जो दर्शन है वो राज्य विरोधी नहीं है और नहीं यह किसी प्रकार की अराजकता का समर्थन करता है। यद्यपि ऑस्टिन का जो एकल संप्रभुता का जो सिद्धांत है वो एक कानूनी अवधारणा के रूप में सत्य माना जा सकता है, लेकिन इसके आड़ में पूर्ण निरंकुश और जो समग्रतावादी राज्य की स्थापना का जो प्रयास किया जाता रहा है, लॉस्की ने उसकी आलोचना की है और इस दृष्टि से लॉस्की का जो प्रयास है वो एक प्रकार से हमें सराहनीय नज़र आता है। ऑस्टिन आदि की तुलना में आदर्शवादी जो हीगल है उनका जो एकलवादी प्रभुसत्ता सिद्धांत है वो अधिक खतरनाक है, जो राज्य को कानून के साथ ही नैतिक दृष्टि से भी पूर्ण सर्वोच्च और संप्रभुता संपन्न मानता है और राज्य को एक प्रकार से साध्य घोषित करता है। हीगल का जो संप्रभुता का जो सिद्धांत है उसके प्रसंग में लॉस्की के विचारों का विशिष्ट स्थान है। लॉस्की व्यक्ति को साध्य और राज्य को साधन मानता है। लॉस्की का प्रमुख जो प्रमुख उद्देश्य है वो राज्य की अनियंत्रित व निरंकुश सत्ता से व्यक्ति व समुदायों की स्वतंत्रता की रक्षा करना है। वह राज्य को निरंकुश व अनुत्तरदायी संस्था के स्थान पर एक समाज सेवक व समाज उपयोगी संस्था के रूप में देखना चाहता है। तो आज के हमारे इस वीडियो में हमने लॉस्की के जो संप्रभुता संबंधी विचार हैं, लॉस्की का जो बहुलवाद का जो सिद्धांत है, उसकी विभिन्न विद्वानों ने जो आलोचना की है उसके आधारों के संबंध में हमने डिस्कस किया है। आगे के जो वीडियो हैं उनमें लॉस्की के अधिकार संबंधी विचार, समानता, स्वतंत्रता के संबंध में उनके विचार, इन सब के ऊपर क्रमशः डिस्कस करने का प्रयास किया जाएगा। धन्यवाद।